हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सभी बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, मज़े कर रहे होंगे और मज़े के साथ साथ एग्ज़ाम की तैयारी भी कर रहे होंगे, क्योंकि बेटा ज़्यादा समय रहा नहीं है बोर्ड एग्ज़ाम के लिए, है ना। तो पढ़ाई तो शुरू कर दिए होंगे, लेकिन जिन बच्चों ने पढ़ाई शुरू नहीं किया है और जो बच्चे रिवीजन करना चाह रहे हैं या अगर पढ़ाई शुरू भी कर दिया है लेकिन अगर आप रिवीजन के बेसिस पे पूरे लेक्चर अच्छे से देखना चाहते हैं, कंप्लीट कोर्स अपना पूरा करना चाहते हैं, तो आप मेरे साथ जुड़ जाइए। आप देख ही रहे होंगे मेरे पीछे कि class 12 physics के लास्ट 60 डेज के लिए एक प्लान लेकर के आया हूं, जिसमें हम लोग पूरा का पूरा physics कवर करने वाले हैं, जिसका आज बेटा फर्स्ट डे है, है ना, फर्स्ट लेक्चर है। क्लियर है? सभी बच्चे, जो भी बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक पढ़ा नहीं है, या कुछ बच्चे ऐसे हैं कि सर हम तो एग्जाम की जब आएगा तब हम एग्जाम की तैयारी करेंगे, ऐसे भी कुछ बच्चे होते हैं ना, हलाल टाइप के, है ना। तो उन बच्चों के लिए मैं बहुत ही प्यारा crashcourse लेकर के आया हूं, जिसमें हम 60 डेज में पूरा का पूरा physics कंप्लीट करने वाले हैं, पूरा का पूरा physics कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें हर एक चीजें, हर एक चैप्टर पूरा कवर करेंगे। पीवाईक्यूज भी रहने वाले बेटा इसमें, है ना। अगर आप सीबीएसई बोर्ड वाले स्टूडेंट हैं तो उनके लिए भी, और अगर आप स्टेट बोर्ड से भी बिलोंग करते हैं तो उसके लिए भी आप लोगों को यहाँ पर क्वेश्चंस मिल जाएंगे, क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, ऐसा नहीं है कि crashcourse से मतलब जल्दी भागेंगे बेटा, हर एक कंसेप्ट को अच्छे से समझाऊंगा, डेरिवेशन भी करवाऊंगा कि किसी चीज का डेरिवेशन कैसे करते हैं, उसको सॉल्व कैसे करते हैं, बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से हर एक चीजें बताऊंगा। ऐसा नहीं है कि crashcourse पढ़ रहे मतलब हम फटाफट आगे बढ़ जाएंगे बेटा, इस 60 डेज में पूरा कवर करेंगे, पूरा का पूरा कवर करेंगे। बातें समझ में आ रही है ना? तो जो भी बच्चे बेटा देख रहे हैं, पहली बार अगर चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को इनेबल कर दीजिए, और बेटा कि वीडियो कैसी लगी उस पर कमेंट जरूर कीजिएगा, और वीडियो पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। ठीक है बच्चों, और बेटा जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसके लिए हम एक प्लेलिस्ट बना देंगे, है ना। तो इस प्लेलिस्ट में पूरी की पूरी वीडियो मिल जाएगी आप लोगों को। ठीक है, तो जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं ना, तो वो इस प्लेलिस्ट को अपने दोस्तों को भी शेयर कर दे कि उनका भी फायदा हो जाए, है ना। स्कूल के ग्रुप्स में शेयर कर दे, कोचिंग से के ग्रुप्स में, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दे, है ना। और अपना स्टेटस जरूर लगा ले, जिससे कि यार आप तो फ्री में पढ़ ही रहे हैं, है ना, इसका कोई Charge लगेगा ही नहीं। कोई Charge लगेगा क्या? नहीं। तो बेटा इसकी फीस के रूप में इतनी हेल्प कीजिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कीजिए, इससे मेरा फ़ायदा तो होगा, थोड़ा बहुत होगा, है ना, लेकिन बेटा बच्चों का भी फायदा हो जाएगा, आपके दोस्त भाइयों का भी फायदा हो जाएगा, ठीक है ना। तो बेटा हम अभी Physics के लेक्चर शुरू कर रहे हैं, साथ ही साथ मैं एक दो दिनों में अगर आप, अ, मैथ्स की डिमांड करते हैं कि आपको अगर मैथ्स भी पढ़ना है, ठीक है, एक्चुअली, अ, मैं मैथ्स भी पढ़ाता हूँ और Physics भी पढ़ाता हूँ। अगर आप मैथ्स भी पढ़ना चाह रहे हैं, मैथ्स का भी इस प्रकार से आप 60 डेज में पूरा का पूरा मैथ्स कवर करना चाह रहे हैं, तो कमेंट कीजिएगा, मैं मैथ्स के भी प्लेलिस्ट बना दूंगा या मैथ्स को भी पढ़ा दूंगा, डेली 60 डेज में कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए बच्चों, ज़्यादा समय नहीं लेंगे आप लोगों का, करते हैं वीडियो को स्टार्ट, ठीक है ना। चलिए, तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे बेटा, सबसे जो पहला टॉपिक होगा, सबसे पहला टॉपिक है Electric Charge। सर ये तो बता दिए, पढ़ा क्या रहे हैं? तो भाई हम क्लास ट्वेल्थ के इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यूनिट का फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं, जिसका नेम है Electric Charge and Field, ठीक है ना। Electric Charge and Field के बारे में पढ़ रहे हैं। इस Electric Charge and Field में पहला जो टॉपिक है हमारा वो है Electric Charge। तो हम Electric Charge को समझेंगे कि Electric Charge क्या होता है, ठीक है बेटा। What is a electric charge. तो Electric Charge की अगर मैं बात करूं बच्चों, Electric Charge की बात करूं तो आपके पास डेफिनेशन आप देख सकते हैं, डेफिनेशन दी गई है, ठीक है। बट मैं इसका एक सिप-, अ, सिंपल सी डेफिनेशन आपको बताना चाहूंगा कि जो Charge होता है बेटा, क्या होता है बेटा Charge? अगर Charge की बात करें तो, तो क्या होता है कि जो Charge होगा, Charge is <coughs> an intrinsic property of, property of matter. Matter की क्या होती है बेटा? ये इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी होती है, बेसिक प्रॉपर्टी होती है, फंडामेंटल प्रॉपर्टी होती है। Charge क्या होता है बेटा? Charge क्या होता है बेटा? Charge क्या होगा? मैटर की फंडामेंटल प्रॉपर्टी होगी। इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी मतलब ऐसा छोटा सा एलिमेंट होगा जिसे और छोटे भागों में डिवाइड नहीं कर सकते। तो Charge के बारे में आपने पढ़ा तो होगा कि Charge कितने टाइप के होते हैं बेटा? टू टाइप्स के होते हैं। Charge कितने टाइप के होते हैं? टू टाइप के सर, पॉजिटिव Charge और नेगेटिव Charge. क्या हम Charge के बारे में पढ़ते हैं तो Charge क्या पढ़ते हैं बेटा? टू टाइप के पढ़ते हैं कि positive Charge and negative Charge. लेकिन ये आया कैसे, आया कैसे? तो अगर मैं बात करूं बेटा कि अगर हम किन्हीं भी दो बॉडी को अगर क्या कर दे, रब कर दे, ऐसे अगर मैं इसे क्या कर दूं, रब कर दूं, तो क्या हो जाता है बेटा? इन दोनों बॉडीज में क्या हो जाता है? Charge जनरेट हो जाता है। Charge क्या हो जाता है? जनरेट हो जाता है। तो Charge अगर जनरेट हो रहा है, अगर Charge जनरेट हो रहा है भाई, तो क्या होगा कि इसका मतलब यह है कि ये किसी बॉडी को क्या कर सकता है, अट्रैक्ट भी कर सकता है, रिपेल भी कर सकता है। बात समझ रहे हैं ना? तो अगर Charge की बात कर रहे हैं तो Charge क्या है? Charge है इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी, किसकी? मैटर की। किसकी? मैटर की। तो अगर मैं Charge की बात कर रहा हूं तो जो Charge है, जो Charge है ना बेटा, पॉजिटिव और नेगेटिव जो होता है ना, वो क्या होता है कि अगर मैंने कहा कि आपके पास एक इलेक्ट्रॉन है, सिंपल सा ये इलेक्ट्रॉन है, तो इलेक्ट्रॉन पे एक Charge होता है बेटा, नेगेटिव Charge।
और अगर ये प्रोटॉन है तो प्रोटॉन पे भी क्या होगा, Charge होगा। अब Charge आता कैसे, ध्यान से देखो, थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं Charge की। तो अगर मैंने बोला बेटा कि मान लिया जाए मेरे पास सोडियम है बेटा, Na, ठीक है, जिसका एटॉमिक नंबर 11 होता है, ठीक है, सोडियम है। अगर मान लिया जाए कि अगर ये क्या कर रहा है बेटा, अपने इलेक्ट्रॉनों को क्या कर रहा है बेटा, अगर मैं इलेक्ट्रॉनों की बात कर रहा हूं, अगर इलेक्ट्रॉनों की डिफिशियंसी हो रही है, मतलब इलेक्ट्रॉनों को ये क्या कर रहा है, यहां से बाहर निकाल रहा है, तो इलेक्ट्रॉनों की कमी हो जाएगी, तो बेटा ये पॉजिटिवली Charge हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पॉजिटिव Charge हो जाएगा, पॉजिटिव Charge हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, पॉजिटिव Charge हो जाएगा, ठीक है। अगर ये बेटा इलेक्ट्रॉन को ले रहा है, अगर कहीं से इलेक्ट्रॉन को ले रहा है तो क्या हो जाएगा बेटा, निगेटिव Charge हो जाएगा। क्या हो जाएगा, निगेटिव Charge हो जाएगा, निगेटिव Charge हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि अगर इलेक्ट्रॉनों को ले रहा है, इलेक्ट्रॉनों को ले रहा है, अब इलेक्ट्रॉनों को अगर लेगा भाई, इलेक्ट्रॉनों को अगर लेगा तो क्या इलेक्ट्रॉन पे Charge कौन सा है, निगेटिव है। अब निगेटिव Charge लेगा तो निगेटिव Charge बढ़ जाएगा, जब निगेटिव Charge बढ़ेगा तो भाई निगेटिवली Charge हो जाएगा, जब इस पे से निगेटिव Charge बाहर जाएगा मतलब निगेटिव Charge कम हो जाएगा, जब निगेटिव Charge कम होगा तो बेटा ये कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव Charge हो जाएगा, ये कि नहीं, ठीक है ना। अब ध्यान से देखो कि अगर हम Charge की इतनी बातें कर रहे हैं तो जो Charge होता है बेटा, इस Charge की अगर मैं एसआई यूनिट की बात करूं, इसकी एसआई यूनिट की बात करूं तो बेटा SI unit of, unit of charge, SI unit of charge. तो Charge की हम एसआई यूनिट की बात करें बेटा तो क्या होता है, ये होता है बेटा कूलम। कूलम Charge की एसआई यूनिट क्या होती है, कूलम होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं बेटा, सी से रिप्रेजेंट करते हैं। जिसे हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, सी से रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर मैं इसके डायमेंशन फॉर्मूले की बात करूं तो ये डायमेंशन फॉर्मूला क्या होता है बेटा, तो इसका डायमेंशन फॉर्मूला होता है एटी। क्या होता है बेटा, एटी होता है। क्या होता है, एटी होता है। ध्यान से देखो ना, ध्यान से देखो, ये एटी होगा। सर कैसे आया, तो आपने क्लास टेंथ में ही पढ़ा होगा कि सर हमारे पास इलेक्ट्रिक करंट होता है आई, तो आई का फॉर्मूला क्या होता है sir, charge upon time, sir charge upon time. तो बच्चों अगर मैं Charge की, Charge की अगर बात करूं तो अगर मैं टी को ट्रांसफर करूं तो Q is equal to कितना होगा, I into T. कितना होगा बेटा, I into T. तो मुझे बताइए ना, अगर मैं I का, अगर मैं डायमेंशन फार्मूला लिखूं तो ये हो जाता है एम्पियर ए, और टाइम के लिए बेटा टी, तो ए टी, ठीक है। तो इसका जो डायमेंशन फार्मूला होता है वो ए टी होता है। क्या बात समझ में आ रही, क्या बात समझ में आ रही? अब ये डायमेंशन फार्मूला हमारे पास ए टी आ गया। तो अब एक बार ध्यान से देखो कि सर इसका ऐसा यूनिट कूलम भी होता है, लेकिन साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो इसका एक और ऐसा यूनिट होता है बेटा कि अगर मैंने बोला ये करंट है, करंट है इसका मतलब बेटा एम्पियर होगा, और सर टाइम है मतलब सेकंड भी होगा। तो इसका सेकंड जो ऐसा यूनिट होता है बेटा वो होता है एम्पियर सेकंड। क्या होता है बेटा, एम्पियर सेकेंड। तो इसकी जो सेकेंड एसआई यूनिट होती है बेटा वो एम्पियर सेकेंड भी होती है। क्या इतनी बातें समझ में आ रही? क्या इतनी बातें समझ में आ रही? तो अब ध्यान से देखिए बेटा, अब हमारे पास है टाइप्स ऑफ Charge. क्या है बच्चा? टाइप्स ऑफ Charge. तो ये टाइप्स ऑफ Charge क्या है, है ना? तो बेटा टाइप्स ऑफ Charge की बात करें तो देयर आर टू टाइप्स। कितने टाइप्स के होते हैं बेटा? There are two types. Two types के होते हैं बेटा Charge. कितने टाइप के होते हैं? टू टाइप के। फर्स्ट होता है बच्चों, फर्स्ट अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट आपका होता है पॉजिटिव Charge, पॉजिटिव Charge, और सेकंड होता है बच्चों नेगेटिव Charge, नेगेटिव Charge. अब देखो बेटा ये पॉजिटिव Charge क्या है और नेगेटिव Charge क्या है समझो। अगर मैं बोल दूं बेटा कि अगर <clears throat> डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो बेटा आपके पास बॉडी पॉजिटिवली Charge हो जाएगी। अगर बेटा एक्सेसनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, एक्सेसनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो बेटा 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 बॉडी क्या हो जाएगी? निगेटिवली Charge हो जाएगी। सर डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉनों की कमी। अगर इलेक्ट्रॉनों की क्या हो गई? कमी हो गई, इलेक्ट्रॉनों की क्या हो गई? कमी हो गई, तो बेटा पॉजिटिवली Charge बॉडी हो जाएगी। अरे भाई समझो ना, मैंने बोला कि अगर मेरे पास सोडियम हमने लिए थे मान के चलिए 11 जिसका एटॉमिक नंबर था, इसमें क्या होंगे कि जो नंबर ऑफ, नंबर ऑफ जो प्रोटॉन होंगे ना बच्चों, वो नंबर ऑफ, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बराबर हो जाएंगे। तब ये बॉडी कैसी होगी बेटा? ये बॉडी अनचार्ज होगी, अनचार्ज होगी बॉडी। अरे होगी कि नहीं? ये बॉडी क्या हो जाएगी? अनचार्ज होगी। अब बॉडी अनचार्ज है, है ना, अनचार्ज है, अब इस पे कोई Charge नहीं है। तो ध्यान से देखो ना, अगर मैंने बोला कि डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन कर दूं, यानी इलेक्ट्रॉनों को निकाल दूं, अगर मैंने बोला कि अगर इसमें 11 ही आपके पास प्रोटॉन है तो इसमें 11 ही इलेक्ट्रॉन होंगे। लेकिन जैसे ही मैंने कहा कि यहां से अगर कुछ इलेक्ट्रॉनों को हम रिमूव कर रहे हैं, मैंने माना कि 2 इलेक्ट्रॉन को हमने बाहर कर दिया, भाई इलेक्ट्रॉन कम हो गए तो प्रोटॉन तो इंक्रीज हो गए, प्रोटॉन तो बढ़ गए। अब भाई प्रोटॉन बढ़ गए ना, अब प्रोटॉन बढ़ गए तो भैया कौन सा Charge ज्यादा है? पॉजिटिव Charge, तो भाई ये पॉजिटिवली Charge हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? लेकिन अगर मैं यही कहता बेटा कि अगर मैं यही बात कह देता कि अगर यहां से हम अगर क्या करते हैं कि अगर मैं एक बात बोलूं आप लोगों को <coughs> कि अगर यहां पर इलेक्ट्रॉनों को बढ़ा देते, मान लो 2 इलेक्ट्रॉन इसमें दे देते हम लोग, तो कितने हो जाते? यहां आपके, आपके पास 13 इलेक्ट्रॉन हो जाते, जबकि आपके पास प्रोटॉन तो 11 ही रहते हैं। तो मुझे बात बताइए कि अब इलेक्ट्रॉन बढ़ गए, एक्सेस कर लिया इलेक्ट्रॉन को उसने, तो एक्सेस जब किया है तो ये निगेटिवली Charge हो जाएगा। बात समझ में आ रही है कि अगर मैं पॉजिटिव Charge की बात करूं बेटा तो यानी इलेक्ट्रॉन रिमूव कर रहे हैं, डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, और अगर एक्सेसनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है इसका मतलब है कि बेटा इलेक्ट्रॉन को हम क्या कर रहे हैं, ले रहे हैं, और जब इलेक्ट्रॉनों को ले लेंगे, इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएंगे, तो भाई वो सीधी सी बात है निगेटिवली Charge हो जाएगी। बात समझ में आ रही है कि नहीं? बात समझ में आ रही है? तो ये होता है बेटा टाइप्स ऑफ Charge. क्लियर है? यानी टू टाइप्स के आपके पास Charge हैं। आगे बढ़ते हैं, अब बोलता है मेथड ऑफ charging. तो मेथड ऑफ charging को थोड़ी देर के लिए रखते हैं, अभी हम पहले बात कर लेते हैं इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है। सर प्रॉपर्टीज क्या होती है बता दीजिए, तो हम बताएंगे प्रॉपर्टी क्या होती है आप लोगों को। देखो इसकी प्रॉपर्टी होती है बच्चा, पहली बात याद रखिएगा आप लोग इसमें कि अगर हम बात करें कि प्रॉपर्टीज, प्रॉपर्टीज ऑफ Charge, तो प्रॉपर्टीज ऑफ Charge की बात करें बच्चों तो प्रॉपर्टी ऑफ Charge में याद रखिएगा कि क्या बेटा, लाइक Charge क्या करते हैं बेटा, ऑलवेज रिपेल करते हैं, और अनलाइक Charge क्या करते हैं बेटा, ऑलवेज अट्रैक्ट करते हैं। तो हम क्या कह सकते हैं प्रॉपर्टी ऑफ Charge में, प्रॉपर्टी ऑफ Charge में हम ये बात कह सकते हैं कि like Charge, like Charge, like Charge always, always repel each other, each other and unlike Charge, unlike Charge is, unlike Charge is attract each other, attract each other. बेटा जो लाइक Charge होंगे वो क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। जो लाइक Charge होंगे बेटा क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, जबकि अनलाइक Charge क्या होंगे, अट्रैक्ट करेंगे। क्या बातें समझ में आ रही है? क्या बातें समझ में आ रही है बेटा? क्या यहां पर कोई प्रॉब्लम है आप लोगों को? क्या यहां तक ये चीजें क्लियर हो गई? क्या यहां तक एक चीजें क्लियर है? अब ध्यान से देखो, अरे भाई मैंने कहा कि एक पॉजिटिव Charge लेकर के आए एक पॉजिटिव Charge के पास, या एक निगेटिव Charge लेकर के आए एक निगेटिव Charge के पास, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, दूर भगाएंगे, है ना, दूर भगाएंगे, बोले तू दूर से भाग जा मेरे से। लेकिन अगर मैंने बोला एक पॉजिटिव Charge है और एक निगेटिव Charge है, तो क्या करेंगे बेटा, अट्रैक्ट करेंगे। क्या करेंगे बेटा, अट्रैक्ट करेंगे। तो जो अनलाइक Charge होते हैं बेटा वो अट्रैक्ट करते हैं, जबकि लाइक Charge करते हैं बेटा वो रिपेल करते हैं। इस बात का याद रखिएगा। अरे अभी शादियों का सीजन चल रहा है ना, शादियों का सीजन चल रहा है, एग्जाम्पल बता दो, मजा आ जाएगा। चलो मजा ले लो एक एग्जाम्पल का। अरे भाई मैंने कहा कि अगर मान लिया जाए कि एक हमारे पास एक लड़की है, कोई भी नाम ले लो, उसका नाम भूरी कर देते हैं।
एक भूरी नाम की लड़की है। अभी भूरी नाम की लड़की मतलब कहाँ से ली हमने? कपिल शर्मा का शो देखते हो कि नहीं? <laughs> देखते हो कि नहीं? उसमें भूरी नाम की लड़की है कि नहीं? हाँ ठीक। अगर उसकी बात करें, अगर वो सज धज करके शादी में चले जाए, हाँ शादी में चले गई, और मान लो उसको एक दूसरी लड़की दिख जाए, एक दूसरी लड़की दिख जाए, मान लो रानी नाम की, है ना, रानी नाम की एक लड़की दिख जाए, तो भाई ये भी सजी धजी, ये भी सजी धजी, तो भूरी इसको देख करके क्या करेगी? ऐसा एक लड़की को कैसा मुंह बनाती है, एकदम अजीब सा मुंह बनाती है ना, और क्या बोलेगी, क्या बोलेगी, एट ये तो मेरे से अच्छी नहीं दिखती, चाहे ये इससे अच्छी दिख रही हो, पर क्या बोलेगी, ये मेरे से अच्छी नहीं दिख रही है, ये मेरे से अच्छी नहीं दिख रही है। क्लियर है क्या? एक सेकंड बेटा, क्लियर है क्या? अब यहां पर बात समझिए, यहां पर बात समझिए कि जो ये भूरी है इसको क्या करेगी बेटा, इसको निगलेक्ट कर देगी, बोलेगी कि भाई ये मेरे से अच्छी नहीं दिख रही। लेकिन एक मान के चलिए एक अजीब सा लड़का आ गया विनोद नाम का, है ना, विनोद नाम का एक लड़का आ गया, एक विनोद नाम का लड़का आ गया, तो और ये सज धज क्या है, तो ये क्या होगी, इससे अट्रैक्ट हो जाएगी। क्या हो जाएगी बच्चों, अट्रैक्ट हो जाएगी, बोले कितना अच्छा दिख रहा है, है ना। तो वैसे ही है कि अगर लाइक चार्जेस है तो ये क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, अनलाइक चार्ज है तो क्या करेंगे बेटा, अट्रैक्ट करेंगे। इतनी बातों को याद रखिएगा। क्लियर है ना? बढ़े आगे चलो। अब आता है आपका, आपके पास मेथड ऑफ चार्जिंग, कि हम किस प्रकार से बॉडीज को चार्ज कर सकते हैं। तो पहली बात आप ध्यान से देखिएगा बेटा, मेथड ऑफ चार्जिंग में पहला है चार्जिंग बाय रबिंग और फ्रिक्शन, है ना। हम किन्हीं भी बॉडी को बेटा, बेटा क्या कर सकते हैं, चार्ज कर सकते हैं। कौन सी कौन सी मेथड से? एक है रबिंग मेथड, या इसी को हम फ्रिक्शन मेथड भी बोलते हैं। रबिंग मेथड मतलब रब करना। जैसे अगर मैंने बोला कि किसी बॉडी को मुझे चार्ज करना है, है ना, किसी बॉडी को मेरे को क्या करना है, चार्ज करना है, तो मैं क्या करूंगा, उन दोनों बॉडी को आपस में क्या कर दूंगा, रब कर दूंगा। क्या कर दूंगा बेटा, रब कर दूंगा। आपने एग्जांपल तो देखा होगा कि बोले एक प्लास्टिक की पेन लो या स्केल लो, अपने हेयर में ऐसे रब करो, है ना, ये रब करना है, और रब करोगे और कागज के बहुत ही स्मॉल स्मॉल पीसेस को लोगे, है ना, क्या लोगे बेटा, यहाँ पर जो, जो आपके पास पेजेस होते हैं, है ना, उसके स्मॉल स्मॉल क्या लेना है अपने पास, पीसेस लेना, और उसके पास लेके चलोगे तो क्या करने लगते हैं, उसको अट्रैक्ट करने लगते हैं। ये बात पढ़े हैं, ये बात देखे हैं, हाँ वही चीजें। या मैंने एक बात बोला कि अगर मान के चलिए मुझे किसी भी बॉडी को अगर चार्ज करना है, जैसे मैंने बोला बेटा कि मेरे पास एक ग्लास रॉड है, क्या बेटा, एक ग्लास रॉड है, ठीक है, ये ग्लास रॉड ले ली हमने। अब मैंने बोला बेटा कि ये ग्लास रॉड है, अगर इसे मुझे चार्ज करना है तो हम क्या ले लेते हैं बेटा, यहाँ पर एक सिल्क क्लॉथ ले लेते हैं। ये क्या ले, ले लिया बेटा, सिल्क क्लॉथ ले लिया, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, ये सिल्क क्लॉथ ले लिया हम लोगों ने, ठीक, ये सिल्क क्लॉथ है, और ये अपने पास क्या है बेटा, ये अपने पास ग्लास रॉड है।
अगर मैं इन्हें एक दूसरे से रब कर दूं, अगर मैं इन्हें एक दूसरे से रब कर दूं, रब करूंगा तो क्या हो जाएंगे, ये दोनों Charge हो जाएंगे। तो Charge कहीं से आया क्या? नहीं, Charge कहीं से नहीं आएगा भाई। क्या होगा कि यहां के, या तो यहां के इलेक्ट्रॉन यहां चले जाएंगे या तो यहां के इलेक्ट्रॉन यहां चले जाएंगे। और इलेक्ट्रॉनों का अगर ट्रांसफर हुआ तो जिसने इलेक्ट्रॉनों को एक्सेस किया वो नेगेटिव Charge, और जिसने इलेक्ट्रॉनों को क्या किया बेटा, क्या किया, हाँ, इलेक्ट्रॉनों को हटा दिया, है ना, इलेक्ट्रॉनों को क्या कर दिया अपने पास से, हटा दिया, जिस डिफिशियंसी बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन कम कर दिया, तो पॉजिटिव Charge हो जाएंगे। जैसे अगर मैंने बोला कि आपके पास ग्लास रॉड है तो ग्लास रॉड से इलेक्ट्रॉन निकल के कहां चले जाएंगे, यहां चले जाएंगे, है ना, सिल्क क्लॉथ में चले जाएंगे। तो क्या हो जाएगा कि जो ये ग्लास रॉड है, ग्लास रॉड जो है आपके पास, ये ग्लास रॉड जो है ना बेटा, वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव Charge हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पॉजिटिव Charge आ जाएगा, क्योंकि इसने अपने में से इलेक्ट्रॉनों को, अपने में से इलेक्ट्रॉनों को क्या कर दिया, इसको दे दिया। अब इलेक्ट्रॉन कम हो गए तो भाई ये पॉजिटिवली Charge हो जाएगा, और इसने इलेक्ट्रॉनों को एक्सेस कर लिया तो बेटा ये जो सिल्क क्लॉथ है, जो ये सिल्क क्लॉथ है, सिल्क क्लॉथ, जो सिल्क क्लॉथ है बेटा, ये आपका नेगेटिव Charge हो जाएगा। क्या हो जाएगा अभी आपका, नेगेटिव Charge हो जाएगा। क्या बातें समझ में आ रही है, क्या बातें समझ में आ रही है? तो यानी हम दो बॉडी को रब करके भी उन्हें Charge कर सकते हैं। क्लियर है बच्चों? आगे बढ़े। सेकंड देखिए, चार्जिंग बाय कांटेक्ट। अगर मैं किन्हीं भी टू बॉडीज को कांटेक्ट में लेके आऊं तो मैं बॉडी को Charge भी कर सकता हूं। बात समझ में आ रही है ना भाई? समझो कैसे करेंगे। तो याद रखो, अगर आप मुझे टास्क दो कि सर आप इसे ना किसी एक बॉडी है, अनचार्ज बॉडी है, उस अनचार्ज बॉडी को पॉजिटिवली Charge कर दो। हाँ, जब आप पॉजिटिवली Charge करेंगे किसी अनचार्ज बॉडी को तो आपको कोई एक पॉजिटिवली Charge बॉडी को लेकर के आना पड़ेगा। ध्यान से देखो, मैंने कहा बच्चों, मैं इस बात को ये कहना चाह रहा हूं कि मैंने कहा कि एक बॉडी हमारे पास ये है, मान के चलिए ये ले लेते हैं हम, एक बॉडी है, ठीक है, एक स्टैंड भी बना लें यहाँ पर, हम्म, स्टैंड भी बना देते हैं, ठीक है, ये स्टैंड पे ऐसे खड़ी है, ठीक है, स्टैंड पे खड़ी है। मैंने कहा बेटा कि हमारे पास क्या है, ये एक अनचार्ज बॉडी है। कैसी बेटा बॉडी है ये? एक अनचार्ज बॉडी है, ये अनचार्ज बॉडी है, है ना। अब ये अनचार्ज बॉडी है, इसको मुझे Charge करना है। कैसी बॉडी बेटा? ये अनचार्ज है, अनचार्ज बॉडी है, इसे मुझे क्या करना है? Charge करना है। अब Charge करना है और कैसा Charge करना है सर? पॉजिटिव Charge करना है। क्या करना है? पॉजिटिव Charge करना है। तो आप एक पॉजिटिव Charge बॉडी को इसके पास लेके आ जाओ, पॉजिटिव Charge बॉडी को इसके पास लेके आ जाओ। जैसे ही आप पॉजिटिव Charge बॉडी को लेकर के आएंगे तो अब जैसे ही पॉजिटिव Charge बॉडी को पास लेके आओ, अब इसको क्या करवाना है, अपने को टच करवाना है। मान लिया जाए इसको मैं अब क्या कर रहा हूं, टच करवा रहा हूं, ये पकड़े और ये आ जाए, इसको क्या किया हमने, टच कर दिए। क्या कर दिए हमने, टच कर दिए। जैसे ही टच करेंगे बेटा तो इसके जो पॉजिटिव Charge है वो इस पे भी आ जाएगा।
वो पॉजिटिव Charge किस पे आ जाएगा, इस पे भी आ जाएगा। तो बेटा जो ये बॉडी है, जो अनचार्ज बॉडी थी, वो क्या हो जाएगी, पॉजिटिवली Charge हो जाएगी। वो क्या हो जाएगी बेटा, पॉजिटिवली Charge हो जाएगी। सिमिलरली, सिमिलरली अगर मैं एक बात बोलूं कि अगर मेरे पास कोई ये अनचार्ज बॉडी है, ये कोई अनचार्ज बॉडी है और मुझे इसे निगेटिव Charge करना है, क्या करना पड़ेगा भाई, एक निगेटिव Charge बॉडी लाओ और इसे टच करवा दो, है ना। चार्जिंग बाय क्या बोलता है, कॉन्टेक्ट, या चार्जिंग बाय इसको बोलते हैं टचिंग बोलते हैं, ठीक है। सॉरी, क्या ले लिया हम लोगों ने, क्या लेना है अपने को, निगेटिव Charge लेना था क्योंकि निगेटिव Charge बॉडी करना है, ये मैं निगेटिव Charge ले लेता हूं। तो ये निगेटिव Charge जैसे ही यहां पर आएगा और इसको टच करेगा बेटा, तो ये क्या हो जाएगा, निगेटिव Charge इस बॉडी के सरफेस पे आ जाएगा, इस बॉडी के सरफेस पे आ जाएगा, है ना। तो क्या हो जाएगा, ये बॉडी भी निगेटिव Charge हो जाएगी। याद रखो बेटा कि चार्जिंग बाय कांटेक्ट की बात करें या चार्जिंग बाय टचिंग की बात करें, तो याद रखना अगर आपको अनचार्ज बॉडी को जो भी Charge करना है, जैसा भी Charge करना है, उस पे जैसा भी Charge लेकर के आना है, उसको आपको सेम वही Charge वाली बॉडी से टच करवाना है। बात समझ में आ रही है ना, बात समझ में आ रही है ना। अब दूसरी बात, एक बात और याद रखना बेटा, इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आपको मैंने बोला कि बॉडी को Charge तो करना है, तो इस बॉडी के, इस बॉडी का जो Charge होगा ये तब तक ही ट्रांसफर होगा जब दोनों बॉडी का Charge, जब वो दोनों बॉडी का Charge क्या जा-, हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, हो जाएगा। भाई एक बात समझो, इक्वल हो जाएगा। क्या ये बात सही लिखा मैंने? <laughs> क्या ये बात सही लिखा? <laughs> तो कई बच्चे तो पहले ही बोलेंगे क्या पढ़ा रहा है मास्टर, <laughs> क्या पढ़ा रहा है मास्टर, गलत। भाई कई बच्चे ऐसे ही बोलते हैं, कई बच्चे ऐसे ही बोलते हैं कि एक दोनों बॉडी का Charge जब तक बराबर नहीं होगा सर तब तक क्या हो जाएगा, तब तक ये Charge का मोशन होता रहेगा, ट्रांसफर Charge होता रहेगा। भाई गलत है, भाई गलत है। Charge का ट्रांसफर तब तक ही होगा जब दोनों बॉडी का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो सेम ना हो जाए, जब दोनों के बॉडी का जो पोटेंशियल है वो सेम ना हो जाए। इस बॉडी का तब तक ही Charge उसमें फ्लो होता रहेगा जब तक कि दोनों बॉडी का पोटेंशियल सेम ना हो। अगर पोटेंशियल सेम तो Charge का फ्लो होना बंद। बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई। यानी Charge का फ्लो तब तक होता रहेगा जब तक इनका पोटेंशियल सेम ना हो। ये बात अपने को याद रखनी है। नेक्स्ट समझो, charging by induction, charging by induction कि हम किन्हीं भी बॉडी को कैसे Charge कर सकते हैं इंडक्शन मेथड से। इसमें थोड़ा उल्टा याद रखिएगा, जैसे इसमें हमने याद रखे ना कि अगर मुझे पॉजिटिव Charge करना है तो पॉजिटिवली Charge बॉडी को लाएंगे, निगेटिव Charge करना है तो निगेटिवली Charge बॉडी को लेकर के आएंगे। लेकिन मैंने कहा बेटा कि चार्जिंग बाय इंडक्शन अगर यूज करना है तो यहां पर क्या काम करना है। मैंने बोला ये बॉडी है, ठीक है, ये अनचार्ज बॉडी है। कैसी बॉडी बेटा, ये अनचार्ज बॉडी है। अब मुझे इसको अगर मान लिया जाए पॉजिटिव Charge करना है, क्या करना है, पॉजिटिव Charge करना है, तो इसके पास बेटा एक निगेटिवली Charge बॉडी को लेकर के आ जाओ।
कैसी बॉडी को लेकर के आ जाओ? निगेटिव Charge बॉडी को लेकर आ जाओ। सेकेंड डायग्राम को ध्यान से देखिए। अगर मैंने बोला कि सेकेंड डायग्राम की बात करूं, एक और एक ले लेते हैं इसका, ठीक है, ये आ जाओ आप, ठीक। अब ध्यान से देखिए, अगर मैंने बोला कि इसको पॉजिटिव Charge करनी है तो अब इस जो ये जो रॉड थी, ये जो रॉड थी, सेकंड डायग्राम में ध्यान से देखिएगा, ये जो रॉड थी, इस रॉड को ना अभी हमने दूर रखा था, अब मैं इसको पास में लेके गया, एकदम पास, चिपकाना नहीं है, अभी दूर था अभी पास लेके चला गया। जैसे ही मैं इसे पास लेके जाऊंगा ना, तो इस बॉडी का जो भी Charge होगा, ये इस बॉडी पर देखो, अब ये बॉडी अनचार्ज थी, अनचार्ज थी मतलब number of proton is equal to number of electron, number of proton is equal to number of electron. तो यहां याद रखिएगा बेटा कि इसके जो पॉजिटिव Charge होंगे, ये पॉजिटिव Charge होंगे बेटा इस नेगेटिव Charge की ओर आ जाएंगे, और नेगेटिव Charge क्या होंगे, नेगेटिव Charge से दूर भागेंगे। भागते हैं कि नहीं? बोला था मैंने कि अगर बेटा सेम Charge है तो रिपेल करेंगे, और अगर अलग अलग Charge है तो क्या करेंगे बेटा, अट्रैक्ट करेंगे, है ना। Unlike charge always attract each other and like charge always repel each other. ठीक है, इतनी बात हो गई। अब अगर मान लो इसका कनेक्शन मैं अर्थ से कर दूं, इसका कनेक्शन मैं किससे कर दूं, अर्थ से कर दूं। जैसे ही मैंने कनेक्शन अर्थ से किया तो ये निगेटिव Charge और दूर भागेगा। अरे बोले दूर भागने दो, हाँ दूर भागा, कहां चला गया, अर्थ में। केवल कौन सा Charge रहेगा, पॉजिटिव Charge रहेगा। मतलब अगर इसका अर्थ से कनेक्शन कट भी कर दिए हम लोगों ने, तो ये आपके पास नेगेटिव Charge रहेगा और ये पॉजिटिव Charge इससे बंधा हुआ रह जाएगा, रहेगा कि नहीं बेटा। अब ध्यान से देखो कि अगर इस रॉड को भी दूर कर दिए तो इस पे केवल पॉजिटिव Charge बचा, इसका मतलब अब ये पॉजिटिव Charge क्या हो जाएगा बच्चों, पूरे ये पॉजिटिव Charge बेटा पूरे सरफेस में फैल जाएगा, ये पॉजिटिव Charge बेटा पूरे सरफेस में फैल जाएगा। तो ऐसे ये अनचार्ज बॉडी भी क्या हो जाएगी, Charge हो जाएगी। वैसे अनचार्ज बॉडी भी क्या हो जाएगी, Charge हो जाएगी। याद रखो कि अगर मुझे पॉजिटिव Charge करना है बॉडी को तो निगेटिव Charge लेकर के आओ, और अगर निगेटिव Charge करना है तो पॉजिटिव Charge लेकर के आना पड़ेगा। क्या बातें समझ में आ रही, क्या बातें समझ में आ रही? ठीक, इतनी बातें याद रखनी है। आगे बढ़ो, एडिटिविटी ऑफ Charge. अब ये एडिटिविटी क्या होता है, ध्यान से देखो। एडिटिविटी ऑफ Charge का मतलब होता है बेटा कि अगर मेरे पास, अगर मेरे पास ये कोई बॉडी है, हम्म, हाँ ठीक है, देखो बेटा ये कोई बॉडी है, है ना। अब इस बॉडी की अगर बात करूं तो इस बॉडी पर जो नेट Charge होगा, इस बॉडी पर जो क्यू नेट होगा, नेट Charge होगा बेटा, इस बॉडी में प्लेस्ड, इस बॉडी में प्लेस्ड जितने भी ये एलिमेंट्स होंगे।
इन सभी के Charge के सम के इक्वल होगा या एल्जेब्रिक सम के इक्वल होगा। मैंने बोला मान लिया जाए यहाँ का Charge Q1 है, ये Charge Q2 है, ये Charge Q3 है, ये Charge Q4 है, ये Q5 है और ये Q6 है। तो जो Q नेट मिलेगा बेटा इस बॉडी का, Q नेट वो कितना मिलेगा बेटा, Q1 plus Q2 plus Q3 plus Q4 plus Q5 plus Q6, ये मिलेगा। क्या बात समझ में आ रही, क्या बात समझ में आ रही भाई? किसी भी बॉडी पर एडिटिविटी ऑफ Charge ये कहता है कि किसी भी बॉडी के जो एलिमेंट्स होते हैं उस पर जितना भी Charge होगा उन Charge का जो एल्जेब्रिक सम होता है उस बॉडी पर टोटल Charge को रिप्रेजेंट करेगा। जैसे मैंने कहा, जैसे मैंने इस बात को ये कहना चाहता हूं कि मैंने बोला कि एक बॉडी है और उस बॉडी में कुछ Charge ऐसे दे रहा है। मान लो एक बॉडी है ये, ठीक है, मान लिया जाए कि इस बॉडी में ये आपके पास थ्री कूलम माइक्रोकूलम Charge है, यहां पर बेटा माइनस टू माइक्रोकूलम Charge है, यहां पर बेटा सेवन माइक्रोकूलम Charge है और यहां बेटा माइनस थ्री माइक्रोकूलम Charge है। तो मुझे बताइए इस बॉडी पे कितना Charge होगा? तो इस बॉडी पे जो क्यू नेट होगा, क्यू नेट होगा कितना होगा यार भाई, इसको ऐड करो, मतलब थ्री माइक्रोकूलम प्लस कितना होगा माइनस टू माइक्रोकूलम, फार्मूला यही तो लगेगा ऊपर वाला, ठीक है ना भाई। देखो ये कितना हो जाएगा माइनस थ्री माइक्रोकूलम और ये हो जाएगा प्लस कितना होगा बेटा सेवन माइक्रोकूलम, ये हो जाएगा सेवन माइक्रोकूलम। ऐड कर देंगे, देखो ये टू माइक्रो, ये हो जाएगा बेटा three microcoulomb plus और minus minus two microcoulomb plus और माइनस माइनस थ्री माइक्रोकूलम और प्लस सेवन माइक्रोकूलम। देखो three microcoulomb positive, three microcoulomb negative और ये माइनस टू और प्लस सेवन मतलब फाइव माइक्रोकूलम। यानी इस बॉडी पर जो टोटल Charge होगा, टोटल नेट Charge होगा बेटा, वो कितना होगा, फाइव माइक्रोकूलम होगा। कितना होगा बेटा, फाइव माइक्रोकूलम होगा। इसी से रिलेटेड और एक क्वेश्चन पूछ लेता है, ध्यान से देखिए, उस क्वेश्चन को हम यहां देख लेते हैं, ऐसे ध्यान से देखिए। मैंने कहा बेटा कि एक बॉडी सपोज आपकी ये है, एक बॉडी सपोज ये है, ठीक है, ऐसे हम थ्री चार्जेस ले लेते हैं, इक्वल टू मैं ये बोल रहा हूं एक बॉडी ये है और मैंने कहा इसमें ऐसे कुछ दिया है, ठीक है। अब मैंने बोला दोनों बॉडी पर जो Charge होगा, जो क्यू नेट होगा, जो क्यू नेट होगा वो कैसा होगा बेटा, वो कैसा होगा, इक्वल होगा, इक्वल है। तो अगर मैंने कहा कि अगर यहां पर आप देखेंगे बच्चों कि ये थ्री माइक्रोकुलम दिया है, ये टू माइक्रोकुलम है, माइक्रोकुलम है, और ये सेवन माइक्रोकुलम है। अब यहाँ मान के चलिए यहाँ पर फाइव माइक्रोकुलम है, थ्री माइक्रोकुलम है, माइनस सेवन माइक्रोकुलम है, और ये एट माइक्रोकुलम है, और ये मैंने कहा बेटा एक्स, यानी यहाँ पर कितना माइक्रोकुलम Charge होगा, इस एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। तो क्या काम करेंगे हम सर, बता दो कि इसका क्यू नेट उसका क्यू नेट इक्वल है, मतलब क्या हो जाएगा three microcoulomb plus two microcoulomb और ये plus seven microcoulomb is equal to five microcoulomb plus three microcoulomb minus seven microcoulomb, ये हो जाएगा प्लस एट माइक्रोकुलम और प्लस एक्स। इस एक्स की वैल्यू निकालनी है। क्या होगा बेटा, देखो थ्री प्लस टू फाइव, ये three plus two five, five cancel, ये सेवन, ठीक है। अब देखो ये अगर सेवन है ट्रांसफर कर दो, ये हो गया सेवन, एट माइनस सेवन वन और ये थ्री, तो minus four is equal to कितना आ जाएगा बेटा एक्स। क्लियर है ना, क्लियर है यहां तक। अब ध्यान से देखिए, इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास three is equal to x, मतलब एक्स की जो वैल्यू होगी बेटा वो थ्री माइक्रोकुलम हो जाएगी। ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्या बातें समझ में आ रही, क्या बातें समझ में आ रही? मैं एकदम गजब तरीके से बता रहा हूँ सभी को, है ना। और ये बता दे रहा हूँ कि ऐसा नहीं कि crashcourse चल रहा है भाई, ऐसा नहीं crashcourse चल रहा है, एकदम इजी तरीके से सब चीजें बता रहा हूं आप लोगों को। आप यहां पर आके पढ़ लो, पूरा ही क्लियर हो जाएगा, है ना। चल ध्यान से देखो, Charge इज क्या बोलता है, क्वांटाइज्ड। अब Charge इज क्वांटाइज्ड यानी कि हम बात कर रहे हैं Quantization of charge के ऊपर। किसके ऊपर बात कर रहे हैं बेटा, Quantization of charge के ऊपर। ध्यान से देखो क्या बोलता है, Charge is quantized, the quantum of charge is E, the charge on any body will be some integral multiple of E. ध्यान से देखो, अगर मैं बात कर रहा हूं कि अगर कोई भी बॉडी है, इफ एनी बॉडी, कोई भी बॉडी ले लो, कोई भी बॉडी, उस बॉडी पर जितना भी Charge होगा वो फंडामेंटल Charge के इंटीग्रल मल्टीपल के इक्वल होता है। वो फंडामेंटल Charge के इंटीग्रल मल्टीपल के इक्वल होता है। इसका मतलब है कि sir Charge is equal to N into E होगा। Charge की वैल्यू कितनी होगी sir, Q is equal to N into E होगा, where, where N it is equal to one, या हम कह सकते हैं बेटा plus or minus one, plus or minus two, plus or minus three and so on. ये बात होगी। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है भाई? ये जो एन की वैल्यू है वो इंटीजर है, यही तो बात बोल रहे हैं, इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ ई, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी होगी, इंटीजर्स होगी। याद रखना एन की वैल्यू कभी भी डेसिमल में नहीं आएगी, फ्रैक्शन नहीं होगा, है ना, कोई भी फ्रैक्शन नंबर नहीं होगा। अगर हो गया तो फिर वो Charge एग्जिस्ट नहीं करेगा भाई, ऐसा कोई Charge एग्जिस्ट करता ही नहीं है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? हाँ, एक बात ये समझ में आ गई हमारे। अब ध्यान से देखिए, एन की वैल्यू तो समझ में आ गई, यहां पर ई की वैल्यू को समझो। तो ई होता है बेटा, ई की वैल्यू हमने नहीं बताया अभी तक आपको, तो ई की वैल्यू होता है बेटा 1.6 into ten raise to the power minus nineteen coulomb. इतना ही Charge, ये वन इलेक्ट्रॉन पर Charge है बेटा। किस पे Charge है बेटा? वन इलेक्ट्रॉन पर Charge है। अगर मैं यही प्रोटॉन पे Charge बताऊं, ये भी 1.6 into ten raise to the power minus nineteen coulomb ही होता है। इसको नेगेटिव ले लेना, अगर नेगेटिव आ गया तो नहीं माइनस, ये पॉजिटिव तो मतलब प्लस, यानी कि जो आपके पास प्रोटॉन है उस पर प्लस रहता है, निगेटिव किस पे रहता है? किस पे रहता है बेटा? इलेक्ट्रॉन पे रहता है। उसके बाद अगर न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन की बात करें तो इस पे कोई Charge नहीं होता बेटा, इसका तो Charge जीरो होगा। इसका Charge कितना होता है? जीरो होता है। आपको ये बात याद रखनी है। इसके बाद और बात कर लेते हैं, ध्यान से देखो, इतना हो गया। कुछ बातें और हमें पता होनी चाहिए, जैसे मैंने कहा बेटा कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पे मास कितना होता है, ये होता है बेटा 9.1 into ten raise to the power minus thirty one K G. और बेटा अगर मास ऑफ प्रोटॉन पूछे तो ये mass of proton mass of neutron के इक्वल होता है 1.6 into ten raise to the power minus twenty seven K G. इन बातों को याद रख लीजिएगा, इन बातों को याद रख लीजिएगा कि मास ऑफ प्रोटॉन और mass of neutron approx approx equal होते हैं 1.6 into ten raise to the power minus twenty seven K G. बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? ये इतना भारी होता है और उतना हल्का होता है, ठीक है, इसलिए तो इलेक्ट्रॉनों का मोशन होता है भैया। अब प्रोटॉन अभी तक क्यों नहीं बोला मैंने कि प्रोटॉन जा रहा है? भाई प्रोटॉन का मास ही अधिक है, जब प्रोटॉन का मास अधिक है तो वो कहां से जाएगा भाई? इलेक्ट्रॉन का मास, अरे भाई समझना, मैं मोटा हूं यार, मैं मोटा हूं तो भाई मैं इधर उधर कूद सकता हूं क्या? नहीं। लेकिन दुबले पतले व्यक्ति को लाए, उसको कोई भी काम करवा लो उसको थकान ही नहीं आएगी। मैं थक जाता हूं, उसको थकान ही नहीं आएगी क्योंकि वो इधर उधर जा सकता है। जिसका वेट कम है, जिसका मास कम है भाई उसको भगा दो इधर उधर, जिसका मास अधिक है नहीं भागेगा इधर उधर। बात समझ में आ रहा है? हाँ, तो वही चीजें है। तो इसमें इलेक्ट्रॉन इधर उधर भागेगा, ये आप मासेस भी याद रख सकते हैं, याद रखना ही पड़ेगा, रख सकते हैं क्या, रखना ही पड़ेगा। तो अब ध्यान से देखिए, इस प्रकार से, इस प्रकार से हम क्या कहते हैं बेटा कि ये चार क्वांटाइजेशन होता है या Quantization of charge होता है। अब ध्यान से देखो, अगर ये बात है तो अगर मैं एक बात बोलूं, क्या किसी भी बॉडी पर कुछ Charge हो सकता है? जैसे इसके एक दो क्वेश्चन करें, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो मैंने बोला बेटा, मैं इस बात को बोलना चाह रहा हूं कि अगर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो मैंने कहा कि क्या किसी भी बॉडी पर, किसी भी बॉडी पर 1.6 into ten raise to the power minus nineteen coulomb तो होता है Charge. तो मैं क्या ये बात बोल सकता हूं, इस बात को ऐसे लिख सकता हूं कि किसी भी बॉडी पर 3.2 into ten raise to the power minus nineteen coulomb charge होगा।
होगा क्या, एग्जिस्ट कर सकता है? तब बोलो सर कर सकता है या नहीं कर सकता, देख लेंगे, फार्मूला है आपके पास ये। तो मैंने बोला बेटा किसी भी बॉडी पर कितना Charge हो सकता है, इतना Charge हो सकता है कि नहीं, मतलब ये किसकी वैल्यू है, ये Q की वैल्यू है। इसका मतलब क्या फार्मूला लगा दे sir, Q is equal to N E. भाई मेरे को N निकालना है तो N it is equal to कितना आ जाएगा, Q upon E। Q की वैल्यू गिवन है 3.2 into ten raise to the power minus nineteen upon भाई E की वैल्यू हमको पता है 1.6 into ten raise to the power minus nineteen, ये लिख लिया हमने यहाँ से। भाई देखो ten raise to the power minus nineteen, ten raise to the power minus nineteen cancel, देखो 1.6 से 3.2 कैंसिल 2 टाइम, ठीक है, तो कितना आ गया, n की वैल्यू कितनी आ गई 2। क्या 2 हमारे पास इंटीजर है? हाँ सर इंटीजर है, मतलब किसी भी बॉडी पर इतना Charge पॉसिबल है, किसी भी बॉडी पर इतना Charge पॉसिबल है। क्या क्या 100 कूलम Charge पॉसिबल है किसी बॉडी पर? देख लो, क्या 100 कूलम Charge पॉसिबल है किसी भी बॉडी पर? देख ले क्या, देख ले इसको भी वेरीफाई करके भाई देख लो सर Q की वैल्यू हमारे पास गिवन है, मतलब हमको क्या लगाएंगे, E की वैल्यू से डिवाइड कर दो, 1.6 into ten raise to the power minus nineteen. Solve करेंगे तो कितना हो जाएगा, अगर सॉल्व करने पर देखेंगे तो इसको ऊपर लेके चले जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, डेसिमल यहां से हटा दे तो ये हो जाएगा आप लोगों के पास ten raise to the power two upon sixteen into ten raise to the power कितना होगा, ये अगर इसको ऊपर लेके गए तो कितना होने वाला है, तो ये हो जाएगा आप लोग के पास ten raise to the power minus twenty. क्या ये बात होगी, क्या ये बात होगी? ध्यान से देख लो, इसी अपॉन में आएगा, ऊपर लेके गए एक पावर, ठीक है। अब ध्यान से देखो, अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर लेके चले गए तो वन, वन अपॉन सिक्सटीन का कितना होता है, कितना होगा, कितना होगा वन अपॉन सिक्सटीन का, तो ये इसको अगर सॉल्व करें तो ध्यान से देखो, अगर मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ तो ये हंड्रेड ही था तो इसको हंड्रेड ही रख देते हैं, चलो इसको मैंने कहा हंड्रेड ही रख दो, एक मिनट, इसको हम ये हंड्रेड ही रख देते हैं, कोई तकलीफ नहीं है, एक सेकेंड, ये हंड्रेड ही है तो इसको हंड्रेड ही रख देते हैं, कितना हो गया हंड्रेड, सिक्सटीन से कैंसिल आउट करेंगे कितना हो जाएगा, सिक्सटीन से कैंसिल आउट करूंगा कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा अपने पास आ, सिक्स टाइम कैंसिल, कितना होता है, कितना होता है सिक्सटीन टाइम कैंसिल, कितने बार हो जाएगा, कितने हो जाएगा भैया बताओ, बता दो कितने बार हो जाएगा, कितना होता है, सोलह का छियानवे, छियानवे है ना, सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स, और कितना हो जाएगा सर, पॉइंट लगा दूंगा भाई, कितना हो जाएगा टू फाइव टाइम कैंसिल होगा, into ten raise to the power minus twenty ऊपर चला जाएगा। क्या बात समझ में आई? हाँ ठीक है, चले गया ऊपर। जब ये चीज चले गया ऊपर तो ध्यान से देखो तो सॉरी माइनस ट्वेंटी का प्लस ट्वेंटी आ जाएगा, ऊपर जाएगा तो कितना होगा, पॉजिटिव हो जाएगा। मतलब इतना हो सकता है क्या, पॉसिबल है क्या, देखते हैं पॉसिबल है कि नहीं। क्या अगर मैं इसको डेसिमल की बात करूं तो डिवाइड कर दूं तो कितना आएगा टू, और ये हो जाएगा आपके पास sorry six two five into ten raise to the power कितना हो जाएगा एटीन। हाँ ठीक है, पॉसिबल है, कोई दिक्कत नहीं है, डेसिमल वैल्यू थोड़ी ना है, तो ये भी Charge पॉसिबल है। क्लियर है बेटा, बढ़े आगे।
चलिए आगे, ठीक बढ़ते हैं। अब आगे बेटा क्वेश्चन है आपके पास, क्वेश्चन देख लीजिए क्या कहता है, how many electronic charge form one coulomb of charge. यार वन कूलम चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, है ना, वन कूलम चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, हमको यही बताना है, सिंपल सी बात है। हाउ मेनी इलेक्ट्रॉनिक चार्ज, कितने, how many electronic charge form one coulomb charge. भाई क्यू की वैल्यू कितनी आ गई sir, Q is equal to one आ गया, वन कूलम कितना आ गया, वन कूलम आ गया। मैंने बोला सर हमको पता है ई की वैल्यू कितनी है, one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. तो मुझे एक बात बताइए, दो बात तो समझ में आ गई, एन निकालना है, N it is equal to कितना होगा, Q upon E, Q upon E. तो भाई क्यू की वैल्यू रख दो ना, वन अपॉन सर कितना हो जाएगा, one point six into ten raise to the power minus nineteen. ऊपर लेके चलो कितना आ जाएगा, ये ये हो जाएगा वन पॉइंट का ऊपर जीरो लगा दो और ये ten raise to the power कितना आ जाएगा, ऊपर जाएगा तो ये आ जाएगा नाइनटीन अपॉन कितना आएगा सिक्सटीन। सॉल्व करेंगे तो वन जीरो एक जीरो यहां से लेके आओ, इंटू ये हो जाएगा आपका ten raise to the power eighteen upon sixteen. Sixteen से कैंसिल आउट करेंगे तो six point two five time cancel होता है, into ten raise to the power eighteen. State board का फेवरेट क्वेश्चन है बेटा, ये स्टेट बोर्ड का फेवरेट क्वेश्चन है, स्टेट बोर्ड में बहुत बार पूछा गया जाता है ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में। बात समझ में आ रही है? तो ये क्वेश्चन यानी कि वन कूलम चार्ज में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, six point two five into ten raise to the power eighteen. क्या बातें समझ में आई, क्या बातें समझ में आई, मजा आ रहा है ना? चलो बड़े आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्या बोलता है बेटा, question number two, if a body gives out ten raise to the power nine electrons every second, every second यानी एक सेकेंड, एक सेकेंड में वन सेकेंड की अगर बात कर रहा हूं तो इतने इलेक्ट्रॉन हम क्या कर रहे हैं, दे रहे हैं बेटा। How much time is required to get a total charge of one coulomb from it. तो भाई एक कूलम चार्ज देने में कितना टाइम लगेगा, कितना टाइम लगेगा? तो सिंपल सी बात है बेटा, Q की वैल्यू दी है आपके पास वन कूलम चार्ज, क्या ये दिया गया है वन कूलम चार्ज। अब ध्यान से देखिए ना, अब आपको पता है E की वैल्यू आपको पता ही है sir 1.6 point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. N निकाल देते हैं तो N की वैल्यू Q अपॉन E, भाई कितना हो जाएगा, Q की वैल्यू वन अपॉन E की value 1.6 point six into ten raise to the power minus nineteen. और इसी को सॉल्व किए थे तो भी हमारे पास आया था 6.25 point two five into ten raise to the power eighteen. Just पहले, जस्ट पहले सॉल्व किए थे, आंसर आया, जस्ट पहले इसको सॉल्व किए थे। तो बेटा वन कूलम चार्ज में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मिल गया। ध्यान से देखो, क्या इतनी बातें समझ में आई, क्या इतनी बातें समझ में आई, क्या इतनी बातें समझ में आई? क्या बोल रहा है, बोल रहा है बेटा if a body gives out ten raise to the power nine electrons every second, यानी भाई ten raise to the power nine, ten raise to the power nine electrons हम क्या कर रहे हैं बेटा, दे रहे हैं, कितने सेकेंड में, वन सेकेंड में।
वन सेकेंड में। कितने सेकेंड में? वन सेकेंड में। हाउ मच बोलता है टाइम्स, कितना टाइम लगेगा बोलता है। तो मुझे एक बात बताओ ना, तो मुझे एक बात बताओ कि अगर वन इलेक्ट्रॉन अगर दे रहा हूं मैं तो कितना टाइम लगेगा? तो वन अपॉन बेटा ten raise to the power nine, यही बात ट्रांसफर कर दो, कोई दिक्कत नहीं। सेकेंड, इसका मतलब वन इलेक्ट्रॉन को देने में one upon ten raise to the power nine second लगता है। तो मुझे बताइए कि वन कूलम चार्ज देने में मतलब कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इतने देने में कितना टाइम लगेगा? तो भाई six point two five into ten raise to the power eighteen electron देने में कितना टाइम लगेगा? जब लेफ्ट हैंड साइड में आपने इतने का मल्टीप्लाई किया तो राइट हैंड साइड में भी कर दीजिए, तो ये आ जाएगा बेटा six point two five into ten raise to the power eighteen upon ten raise to the power nine. ये बात हो गई। सॉल्व करेंगे इससे ये कैंसल आउट हो गया, तो ये हो जाएगा बेटा six point two five into ten raise to the power कितना आ जाएगा नाइन, और ये आ जाएगा बेटा सेकेंड। यानी कि बेटा वन कूलम चार्ज, यानी कि बेटा six point two five into ten raise to the power eighteen electron देने में बेटा six point two five into ten raise to the power nine second लगता है। इसे आप ईयर में कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बहुत बड़ी वैल्यू है, ईयर में कन्वर्ट कर दो। क्या बात समझ में आई? क्या बात समझ में आई? मजा आया? चलो यहां तक बेसिक हम आज कंप्लीट कर रहे हैं। इसके बाद कूलम्स लॉ से, कूलम लॉ है ना, और कूलम लॉ का वेक्टर फॉर्म और बेटा प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन और इस पर रिलेटेड न्यूमेरिकल्स कल करेंगे। तो मिलते बेटा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।